Varshik Pariksha कक्षा छः संस्कृत का पेपर लेकर आ चुका हूँ आप लोगों के लिए और कोड यहाँ पर स्टार्ट है तेईस तिहत्तर से। एंड यहाँ पर आप लोग कमेंट कर रहे थे कि सर जो तेईस से स्टार्टिंग वाला कोड है रेड कलर का पेपर, वही मेरे स्कूल में आ रहा है, कृपया करके वही डालिए। तो दोस्तों यहाँ पर मैं इसका स्टार्टिंग कर दिया हूँ और आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहिए। देखो आप लोग ज़्यादा शेयर करेंगे तो मनोबल हाई होगा, मनोबल हाई होगा तो ज़्यादा से ज़्यादा हम वीडियो लेकर आएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा मॉडल पेपर लेकर आएंगे, जिससे आप हंड्रेड परसेंट परीक्षा से पहले पेपर पाके स्कोर कर पाएंगे। ठीक है, अब देखो मेरा बुखार है फिर भी मैं वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि आप लोग परिश्रम करते हैं। मैं चाहता हूँ कि आप लोगों को परीक्षा से पहले आपका जो ये, ये पेपर है वो मिल जाए, पूरा हंड्रेड हंड्रेड परसेंट स्कोर कर सको। इसलिए प्लीज़ आप लोग भी मदद कीजिए, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक करवाइए, शेयर करवाइए, अपने पड़ोसी जो स्कूल हैं वहाँ पर बताइए कि Shri Ganesh academy YouTube channel पर पूरे पेपर आ जाते हैं पहले ही। ठीक है, चलो यहाँ पर जो पहला यहाँ पर क्वेश्चन आया है वह है निम्नलिखित गद्यांशों का हिंदी में अनुवाद कीजिए। तो यहाँ पर जो गद्यांश आया है वो आप देख सकते हैं, शीघ्रमेव सः काला आगच्छत आगतः भारते ब्रिटिश युवराजा आगच्छत् शासनेन तस्य सत्काराय आयोजनं कृतं तस्य बहिष्काराय भारतीयः जना निश्चयम् अकुर्वन्। उसके बाद है वाराणस्यां क्यूई कॉलेज इति नाम्नः ख्यातस्य संस्कृत विद्यालयस्य प्रांगणे आजादः बहिष्कारांदोलनं संचालयत्। इस तरह से इसका हिंदी में आपको अनुवाद करना है। इसके बाद नीचे लिखे श्लोकों का हिंदी में अनुवाद कीजिए है। एकः काका तृषा पीड़िता जलम नालभत दूरे दूरे वृक्षाद वृक्षम गतः वराकः ग्रामे ग्रामे नगरे नगरे। इसके बाद यहाँ पर है संस्कृत में उत्तर लिखना है। देखिए यहाँ पर संस्कृत में उत्तर लिखिए है। पहला है यहाँ पर श्रृंगाल श्रृंगारः कुत्र वसन वसति अस्म। ठीक है, इसके बाद है सर्वे श्रृंगालः सायं काले किम अकुर्वन्। फिर है गणतंत्र दिवसे समारोह कदा भवति। और उसके बाद है अस्माकं देशस्य राजधानी कुत्र अस्ति। इसके बाद कस्य स्वागतस्य बहिष्काराय जना निश्चयम् अकुर्वन्। उसके बाद है यहाँ पर आपको इन पांचों का उत्तर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर एक छूट गया, नीचे लिखे श्लोकों का हिंदी में अनुवाद कीजिए। यहाँ पर एक श्लोक दिया गया है, इसका हिंदी में अनुवाद करना है। एका काका तृषा पीड़िता जलम नालभत दूरे दूरे वृक्षात वृक्षम गता वराका ग्रामे ग्रामे नगरे नगरे। ये आपको हिंदी में अनुवाद करना था। ठीक है, संस्कृत में जो उत्तर देना है वो तो आपको मैंने बता ही दिया। इसके बाद यहाँ पर है एक स्तंभ का है और इसका ख से मिलान करना है, तो ये ध्यान से पढ़िएगा इसको। देखिए संस्कृतम संपूर्ण देशम, उसके बाद इधर से आपको वो करना है, मिलाना है, तो हो जाएगा एकताया, एकताया सूत्रे बंधात, यानी एक सूत्र में बांधती है। फिर रक्षाबंधन दिवसे एव, इसके बाद देखना क्या होता है। ठीक है, फिर इसके बाद है रक्षाबंधन अस्माकम समाजे, हमारे समाज में। उसके बाद क्या होता है वो आपको बताना है। सह सम्राट रक्षा सूत्रम स्वीकृत, उसके बाद क्या है वो बताना है। तो इधर का जो वाक्य है इसको इधर से मिलान करना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर है पठात वाक्यानि पूर्यत, यानी ये जो वाक्य है इसको पूर्ण करना है। गच्छन पिपीलिको यात योजना नाम सतान्यपि, इसके आगे के लाइन जो है उनको पूर्ण करना है इस श्लोक को। इसके बाद निंदन तो नीत निपुणा यदि वा स्तुवंतु, इसके बाद की जो लाइन है उसको आपको यहाँ पे पूर्ण करना होगा, ठीक है। इसके बाद आइए इधर पेपर है संधि विच्छेद कुरुवत कुरुत, यानी संधि विच्छेद करना है। पहला है पदम, पदम का करना है। यहाँ पर आपको संधि विच्छेदा का भी करना है, प्रजातिव का करना है, प्रजा प्रजा प्रजाधनातीव हो जाएगा। फिर आ आज्ञानांधकारा का करना है, अज्ञान धन अंधकार, करुणार्ध भावन भावनम हो जाए, भावम का करना है, प्रजातिव का करना है। देखिए यहाँ पर दो का करके दिखाए हैं, ठीक है, वैसे आपको करना है, ठीक है। जैसे ये पद पहले दिया गया है, फिर ये संधि विच्छेद हुआ है। जैसे प्रजातियों का इन्होंने किया है प्रजाधनातिव, इसी तरह आपको आज्ञानांधकारा का करना है, करुणार्ध भावम का करना है, बुद्धस्तदह का करना है, ठीक है। इसके बाद आया है अधोलिखित पदानाम विभक्ति वचनम च लिखत, यानी ये जो अधोलिखित पद है नीचे दिए गए, इनमें विभक्ति और वचन लिखना है। जैसे यहाँ पे पद आपको दिया गया, इधर इधर आपको विभक्ति लिखना है, इधर वचन लिखना है। अब देखिए ध्यान से, जैसे है देशेन, अब देशेन कौन सी विभक्ति कौन सा वचन है वो आपको लिखना है। जैसे बालकेन होता है तो वैसे देशेन है तो बालकेन तीसरी विभक्ति होती है, तो ये तीसरी विभक्ति एक वचन हो जाएगा। ऐसे किशोरान, ये से अशोकस्य, अब बालकस्य होता है षष्ठी विभक्ति एक वचन, बालकस्य बालक बाल का नाम होता है षष्ठी विभक्ति एक वचन, तो ये हो जाएगा षष्ठी विभक्ति एक वचन। शोभिते, जैसे बाल ऐसे हो जाएगा, ता आने पर पंचमी विभक्ति I think होता है। चक्रात, ये भी देख लेना है, ठीक है। बालकात, ऐसे बालकस बालक बालक बालकात जो होता है ऐसे चक्रात हो जाएगा। अगला है अधोलिखित पदानाम विलोम पदानि लिखत, इनका विलोम पद लिखना है। स्वतंत्रता का परतंत्रता हो जाता है, रक्षका का जो रक्षा करता है वो क्या हो जाता है अब बताइएगा, क्षमा का क्या होता है वो बताना है, और इसके बाद वीरता का क्या हो जाता है, कायरता, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे है शब्दार्थ लिखिए। गोधूमा, यवा, आड़की, चड़का, करेणु, मांसा, सर्पसा, मकाया, मसूरा, धान्यम, इस सब का जो अर्थ होता है वो आपको लिखना है। इसके बाद है पर्याय पदानि योजयत, बिमले का क्या हो जाएगा, पर्यावचन यहाँ से लिख, पर्यायवाची वो लिखना है। गगने का क्या हो जाएगा, जैसे गगन का आकाश हो जाएगा, सूर्य का दिवाकर हो जाएगा, चंद्रमा का निशाकर हो जाएगा, अंबुज का अंबुद का हो जाएगा, आ, अम्बुद का जलद हो जाएगा, विमल का निर्मल हो जाएगा। ऐसे आपको मिला देना है, ठीक है।
फिर है नर अथवा बालक का रूप सभी विभक्तियों में वचन में लिखिए। अपनी पाठ्य पुस्तक से याद किया गया कोई एक श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र पर ना आया हो। किसी एक पर दस लाइन का निबंध लिखिए। फिर है धेनु विद्यालय विजय दशमी, तो इनमें से किसी एक में आपको निबंध लिखना है, वो भी दस लाइन में लिखना है, ठीक है। तो उम्मीद है वीडियो को पसंद आई होगी। सबसे ज़्यादा जितना ज़्यादा हो सके शेयर करो, जितना ज़्यादा शेयर करोगे उतना ज़्यादा हम लोग मॉडल पेपर यहाँ पर लेकर आते रहेंगे, ठीक है।